C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
इकाई दो।
जीव जगत।
पृष्ठ संख्या 25 मुर्गा बोला कुकड़ुकू खेल गीत।
मुर्गा बोला कुकड़ू कू, चल मेरे भैया रुकता क्यों? कुत्ता भौंके भौं भौं भौं, अटकी गाड़ी पौ पौ पौ। बकरी आई, बिल्ली आई, मैं मैं आई, म्याऊं म्याऊं आई। धक्की गाड़ी धौ धौ धौ, चल दी गाड़ी पौ पौ पौ।
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिखाए गए हैं। पहले चित्र में कुछ बच्चे खेल रहे हैं, जबकि दूसरे चित्र में एक रेलगाड़ी है, जिसके डिब्बों में मुर्गे, मुर्गियाँ, कुत्ते, बकरियाँ और बिल्लियाँ हैं। शिक्षण संकेत।
अन्य जानवरों की आवाजें बताकर इस खेल गीत को आगे बढ़ाइए।
बच्चों को खेल के मैदान में एक दूसरे के पीछे रेलगाड़ी बनाकर आगे बढ़ते हुए यह खेल गीत करवाएँ। पृष्ठ संख्या 26
चित्र और बातचीत।
गिलहरी की कहानी। दो चित्र बने हैं। पहले चित्र में एक नदी है जिसमें एक मगरमच्छ है और उस नदी के दोनों किनारों पर एक-एक गिलहरी। दूसरे चित्र में नदी के बीच में एक मगरमच्छ है, दोनों किनारों पर एक-एक गिलहरी हैं। एक किनारे की गिलहरी रस्सी में कुछ बांधकर दूसरे किनारे की गिलहरी की तरफ़ फेंकती है। पृष्ठ संख्या 27।
इस पृष्ठ पर दो चित्र दिए गए हैं। पहले चित्र में दोनों गिलहरियाँ अपने-अपने किनारों पर लगे पेड़ों के तनों से रस्सी के एक-एक छोर को बाँध रही हैं और बीच में मगरमच्छ उनको देख रहा है। दूसरे चित्र में एक गिलहरी उसी रस्सी का सहारा लेकर नदी के दूसरे किनारे पर जा रही है और मगरमच्छ निराश खड़ा उन्हें देख रहा है। शिक्षण संकेत। बच्चों से चित्र के आधार पर अपनी कहानी बनाने के लिए कहें। बच्चों को प्रेरित करें कि वह चित्र में दी गई चिड़िया और इल्ली को भी कहानी में शामिल करें। बच्चों को अपनी भाषा में कहानी सुनाने के लिए प्रोत्साहित करें।
अध्याय पाँच।
मिठाई।
मिलकर पढ़िए। पृष्ठ संख्या 28। इस पृष्ठ पर पहले चित्र में एक गधा बैठा है जो मिठाई के बारे में सोच रहा है।
एक दिन गधे का मन मिठाई खाने का हुआ।
इस पृष्ठ पर बने दूसरे चित्र में बहुत सारे जानवर एक जगह इकट्ठा हैं।
गधे ने अपने मित्रों से कुछ मीठा खाने को मांगा।
पृष्ठ संख्या उनतीस। इस पृष्ठ के पहले चित्र में भालू शहद लेकर बैठा है, गधा उसके पास खड़ा है।
भालू ने कहा, शहद खा लो। गधे ने मना कर दिया।
दूसरे चित्र में खरगोश गधे को गाजर दे रहा है।
खरगोश ने कहा, गाजर खा लो। गधे ने मना कर दिया।
इस पृष्ठ के तीसरे चित्र में चींटा गधे को गुड़ दे रहा है।
चींटे ने कहा, गुड़ खा लो। गधे ने मना कर दिया।
पृष्ठ संख्या तीस। इस पृष्ठ के पहले चित्र में हाथी गधे को गन्ना दे रहा है।
हाथी ने कहा, गन्ना खा लो। गधे ने मना कर दिया।
इस पृष्ठ के दूसरे चित्र में गिलहरी गधे को आम दे रही है।
गिलहरी ने कहा, आम खा लो। गधे ने मना कर दिया।
इस पृष्ठ के तीसरे चित्र में बिल्ली और गधा दोनों हैं।
बिल्ली बोली, हलवाई की दुकान पर चलो। गधे को यह बात पसंद आ गई।
पृष्ठ संख्या 31 इस पृष्ठ पर दिखाए गए चित्र में एक हलवाई अपनी मिठाई की दुकान पर बैठा है और बहुत सारे जानवर दुकान की तरफ़ आ रहे हैं, जिसमें सबसे आगे गधा और बिल्ली हैं।
तब सब साथ-साथ मिठाई खाने के लिए चल पड़े।
साभार, बरखा क्रमिक पुस्तक माला NCERT पृष्ठ संख्या 32 एक, किसे खाने में क्या पसंद है? रेखा खींचकर मिलाइए।
इस पृष्ठ के पहले हिस्से में कुछ जानवर बने हुए हैं और कुछ खाने की चीजें हैं।
जिनमें बाईं तरफ़ भालू, खरगोश, हाथी और गिलहरी हैं।
और दाईं ओर आम, गन्ना, शहद और गाजर हैं।
दो, यहाँ दी गई वस्तुओं को पहचानकर उनके नाम बताइए और पढ़ने का प्रयास कीजिए। गधा, मिठाई, हाथी।
तीन, इस कहानी में कौन-कौन से जानवर हैं? किन्हीं तीन जानवरों के नाम लिखिए।
शिक्षण संकेत।
मिठाई कहानी में आए हुए शब्दों एवं अन्य शब्दों की सहायता से बच्चों को ग, ह, ठ, ध की ध्वनि और आकृति की पहचान कराएँ।
पृष्ठ संख्या तैंतीस। तीन, सही या गलत? वाक्यों के सामने सही का चिन्ह लगाकर बताइए।
एक, गधे ने बिल्ली की बात मान ली, सही या गलत?
दो, खरगोश ने आम खाने को कहा।
सही या गलत?
तीन, हाथी ने कुछ नहीं कहा, सही या गलत?
चार, सभी ने गधे की सहायता करने का प्रयत्न किया। सही या गलत?
शब्दों का खेल।
यहाँ दी गई कविताओं को पढ़िए।
ईख खेत में बोली, अपने पास वाली ईख से, मेरे ऊपर क्यों गिरती हो, खड़ी रहो ना ठीक से।
प्रभात,
इमली की डाल पर बैठी थी चिड़िया, खा रही थी इमली, देख रही थी मुनिया।
खोजें जानें।
अपने घर के आसपास अपने परिवार के लोगों के साथ घूमिए। छोटे-छोटे कीड़े मकोड़े, जानवरों को देखिए।
वे क्या करते हैं, क्या खाते हैं, कितने अलग-अलग रंग के हैं आदि विशेषताओं पर ध्यान दें।
घर आकर इनके चित्र बनाइए और कुछ शब्द भी लिखना चाहें तो भी अवश्य लिखिए।
अगले दिन कक्षा में सभी के साथ साझा कीजिए।
शिक्षण संकेत।
बच्चों से कहानी और कविताओं में आए शब्दों मिठाई, ईख, इमली, गिलहरी, बिल्ली, चींटा, मीठा आदि की सहायता से ई और ई की ध्वनियों और आकृतियों एवं उनकी मात्राओं इ एवं ई की पहचान करवाएँ।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.